Hello guys, welcome to special private jobs all over India. नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है special private jobs all over India. So जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हो, फाइनली Jaipur से रिलेटेड एक और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन लेके आया हूँ आप सभी कैंडिडेट के लिए। एंड डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की पोस्ट है और बम्पर भर्तियाँ निकाली गई है। एंड सबसे इंपॉर्टेंट थिंग है, इसमें जो भी आप लोग का इंटरव्यू होगा वो डायरेक्ट आप लोग का फ़ोन पे इंटरव्यू होगा, घर पर बैठ के आप लोग इंटरव्यू दे सकते हो, देन आप लोग ज्वाइन कर सकते हो। कौन कौन सी पोस्ट है वो आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हो। कुछ पोस्ट तो मैंने आपके सामने स्क्रीन पर लिखी हुई है, बाकी मैं आपको आगे वीडियो में डिटेल में बताऊंगा। लाइक Security Guard की पोस्ट है, क्लरिकल की पोस्ट है, Accountant की पोस्ट है, Peon की पोस्ट है, Helper की पोस्ट है, कैशियर की पोस्ट है। इसके अलावा भी जो वैकेंसीज है, जो जो भर्तियाँ निकाली गई है जिन पोस्ट पे, वो सारी हम वीडियो में आगे डिस्कस करेंगे। एंड इसमें फ्रेशर कैंडिडेट्स भी अप्लाई कर सकते हैं, एक्सपीरियंस कैंडिडेट्स भी अप्लाई कर सकते हैं। एंड जो सैलरी मिलेगी वो हर पोस्ट की अलग अलग सैलरी है, जिसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। और अगर आप लोग चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो बट अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, then please do subscribe the channel. Specially Jaipur से रिलेटेड जितनी भी private jobs निकलती है उसकी इन्फॉर्मेशन के लिए आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोग को मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों, अब हम स्टार्ट करते हैं बिना कोई टाइम वेस्ट किए। स्टेप बाय स्टेप मैं आपको सारा प्रोसेस बताता हूँ। So what you have to do, सबसे पहले आप लोग को अपने मोबाइल फ़ोन में जाके गूगल खोलना है और गूगल में जाके लिखना है स्पेशल नौकरी। मैं हर वीडियो में रिपीट करता हूँ, आप लोग स्पेशल नौकरी की दोस्तों स्पेलिंग बिल्कुल सही लिखना, S P E C I A L N A U K R I, ये आपकी स्पेशल नौकरी की स्पेलिंग होनी चाहिए। उसके बाद जैसे ही नीचे आओगे आपको पहले ऑप्शन पे मिलेगा W W W dot special Naukri dot com, इस लिंक पर आपको क्लिक कर देना है। या तो आप लोग डायरेक्ट यू आर एल में जाके लिख सकते हो W W W dot special Naukri dot com, या इस लिंक पर क्लिक कर सकते हो। तो मैंने इस पर क्लिक कर दिया तो आपको आपके सामने वेबसाइट खुल जाएगी और सबसे पहले नंबर की पोस्ट दिखेगी आपको Jaipur jobs, clerk, security guard, peon, helper, accountant, salary twenty five thousand rupees, special Naukri. इस पोस्ट पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। एंड सैलरी हर पोस्ट को अलग अलग मिलेगी, इन्होंने एक एवरेज सैलरी लिख रखी है। तो चलिए इस पोस्ट पे क्लिक कर देते हैं एंड सारी डिटेल आ जाएगी अब आपके सामने। सबसे पहले आएगा कंपनी का नाम, लाइक कौन सी कंपनी में वैकेंसीज निकली है। So H D F C bank में वैकेंसीज निकली है। जितनी भी मैंने आपको पोस्ट बताई ये सारी H D F C bank में वैकेंसीज निकाली गई है, जिसमें कि फ्रेशर कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं, एक्सपीरियंस कैंडिडेट्स भी अप्लाई कर सकते हैं, मेल एंड फीमेल कैंडिडेट्स भी अप्लाई कर सकते हैं। क्वालिफिकेशन में मिनिमम दसवीं क्लास पास मांगी है। अगर आपने दसवीं पास कर रखी है, बारहवीं पास कर रखी है और अगर आप लोग ग्रेजुएशन कर रखी है या फिर डिप्लोमा, आईटीआई, पोस्ट ग्रेजुएशन कुछ भी कर रखा है तो आप लोग अप्लाई कर सकते हो। उस क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग आपको पोस्ट दी जाएगी। अगर आपने Clerk की पोस्ट के लिए ज्वाइन करना चाहते हो तो ऑफकोर्स आपकी ग्रेजुएशन होनी ज़रूरी है। और अगर आप गार्ड वगैरह, Security Guard की पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो ट्वेल्थ पास ज़रूरी है। बाकी Helper वगैरह, Peon की पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो टेंथ क्लास टेंथ क्लास पास ज़रूरी है। तो ऐसे पोस्ट वाइज आपका क्वालिफिकेशन दी रख, दे रखी है इन्होंने।
अब बात करते हैं शिफ्ट आपकी फुल टाइम होएगी, कोई आपके ऊपर टारगेट नहीं है, कोई आपके ऊपर प्रेशर नहीं है। पोस्ट के बारे में अब हम बात करते हैं। पहली पोस्ट है आपकी कंप्यूटर मैनेजर की, इसके लिए ग्रेजुएशन होनी चाहिए। दूसरी है कैशियर मैनेजर की, इसके लिए भी ग्रेजुएशन होनी चाहिए। देन है आपकी सिक्योरिटी गार्ड की, दसवीं और बारहवीं, आई थिंक बारहवीं क्लास पास मांगेंगे सिक्योरिटी गार्ड के। क्लरिकल की पोस्ट के लिए आप लोग की ग्रेजुएशन होनी चाहिए। डेप्यूटी बैंक मैनेजर की पोस्ट के लिए भी ग्रेजुएशन ज़रूरी है। Peon और Helper की पोस्ट के लिए टेंथ क्लास पास होनी ज़रूरी है। Accountant की पोस्ट के लिए ग्रेजुएशन ज़रूरी है एंड डेप्यूटी मैनेजर की पोस्ट के लिए अगेन ग्रेजुएशन होनी ज़रूरी है। तो ये थी सारी पोस्ट और उनकी क्वालिफिकेशन। अब बात करते हैं टाइम की। टोटल नौ घंटे काम करना पड़ेगा, जिसमें से कि वन आवर का आपका एक लंच ब्रेक होगा और वीक में एक दिन संडे को आपका ऑफ रहेगा। सैलरी आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हो, दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, सैलरी आपको पोस्ट के अकॉर्डिंग देगी। Clerk की सैलरी अलग होएगी, Peon की सैलरी अलग होएगी, सिक्योरिटी गार्ड की सैलरी अलग होएगी, Helper की सैलरी अलग होएगी, ठीक है। एंड uh, सबसे पहली बात, आपको कुछ भी पे नहीं करना। सेकंड, अगर आप लोग जॉब लोकेशन आपकी कोई भी है, अगर आप लोग Jaipur में कहीं से भी हो तो भी आप लोग अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। अगर आप Jaipur में हो या फिर Jaipur के आसपास के एरिया से हो, लाइक श्री गंगानगर हो गया, अजमेर हो गया, हनुमानगढ़ हो गया, इस एरिया से हो तो आपके नियर लोकेशन पर जो भी H D F C bank है उसमें आपको ज्वाइनिंग मिल जाएगी, ठीक है। टेलीफोनिंग इंटरव्यू है, मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ। यहाँ से आप लोग को कॉन्टैक्ट नंबर लिखना है और इनका नाम है पवन गुज्जर, इनका कॉन्टैक्ट नंबर मैं आपको प्रोवाइड करवा रहा हूँ। अभी आपको इस टाइम कॉन्टैक्ट नंबर शो नहीं हो रहा, बट जिस टाइम आप लोग ये वीडियो देख रहे हो उस टाइम कॉन्टैक्ट नंबर वेबसाइट पर ऑलरेडी अपडेट हो चुका है, तो जाकर आप लोग कॉन्टैक्ट नंबर लो और कॉल करके इंटरव्यू दे के आप लोग अपनी ज्वाइनिंग करवा सकते हो। सो ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन शेयर करनी थी। और कोई डाउट्स वगैरह हो तो आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है या फिर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप लोग सारी इन्फॉर्मेशन ले सकते हो। धन्यवाद दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही।